उपरी हिमाचल के सेव भहुले इलाकों में कई स्तानों पर लगातार हो रही ओला बरिस्टी से लाखों प्वेटी सेव को नुकसान पहुंचा है शिमला जिला के रामपूर उपमंडल के गोरा कोटी सहन किन्नू 15 बीस किनाती टिकर कूट सरपारा जलोदरी फ्रांच ननखडी तहसील के दरजनों पंचायतों में वसाथ लगते कुलू जिला के आनी उपमंडल के दरजनों गाउं में ओला बरिस्टी से सेव और अन्य फसलो को नुकसान पहुंचा है रामपूर के साथ लगते गोरा पंचायत के लोगों ने बताया कि 70 साल में ऐसा पहली बार हुआ है कि इतनी बहानक उला बरिस्टी हुई है इससे सेव की फसल तो बरबाद हुई है उला बरिस्टी होने के कारण सेव के बीम को भी चोट लगी है औ आने वाले दो बर्षों में सेव लगना मुश्किल है लोगों ने बताया कि सेव के अलावा अन्य फसलों पर भी उला वरिस्टी का असर पड़ा है ऐसे में करोना के दोर में उन्हें और मुश्किल हो रही है सेव ही उनकी एकमातर रोजी का सादन था सरकार बागवानों को म विक्षती पहुंची है उनकी पंचायत में दो लाख पेटी सेव का नुपसान हुआ है उन्हें का कि क्षेतर में ऐसी ओला बरिस्टी पहले कभी नहीं देखी गई थी सेव के अलावा पौधे के बीमे पर भी असर पड़ा है सरकार इस करोना काल को देखते हुए किसानों क मौफजात जरूर परदान करें यहां पर बहुत ज्यादा नुकसान लगबग अभी यहां पर जो भी सेव पेड़ों में है वो पूरी तरह से खतम हो चुका है वो कहीं पी ना तो वो आने वाले समय में बजार में उसकी कीमत रहेगी और मैं बता दूँ सेव के साथ जो सेव में बीमे होते है वो भी पूर उनके लिए थोड़ा आस्रा हमारे सेव करता लेकिन वो भी उनकी उमीदे खतम कर चुका है यह ओला तो मैं यहां से अपनी सरकार से यही यहां से मांग करता हूँ कि वो जो भी हमारे किसान भाई है जहां पर भी नुकसान यह ओले से हुआ है वो किसानों को मुआवजा परद गौरा की 70 वर्षी कला देवी ने बताया कि सेब सबजियां मतरवा अन्य फसले तबाह हो चुकी है उन्होंने अपने जीवन में पहली बार इतनी नुकसान धा एक ओला वरिष्टी देखी है उन्होंने बताया कि उनके घर में कमाने वाला कोई नहीं है और सेब ही आसरा थे बहु और वो दोनों विद्वा हैं कि इस साल देखा कि खट्म हो गया और पाई हो गई है मेरा नाम कमला नंग जी इसके फारेम पोने चाहते हैं कि दो तिन दिन में उल्ला प्रिष्टी इतनी हुई है क्योंकि सेव शूब तबहा और फसल सारी जो भी बीगे सब्जी मत्र जोग्यों कि फसल भी तबाह हो गई कि अब हम सरकार से मांग जाते है कि इसका कुछ समोजा दे दे तब भर पूर हो गए नहीं तो हम तुछी पर निर्वा रहे है मेरा नाम मनोज गाहों गोरा ग्राम पंचाय धार गोरा तो जो पिछले तीन चार दिनों से उलव रिष्टी हो रही है जिस करण से जो हमारी फस अब लगतार यह उलव रिष्टी हो रही है इसके वज़े से हमारी पूरी फसल टॉटल लव सो चुकी है तो जिससे हम काफी परिशान है लगतार मुझसम खराब रह रहा है पिछले तीन चार दिनों से और उलव रिष्टी हो रही है तो हम सरकार से मांग करेंगे कि हमारी इस वसल के बारे में जरूर सोचें और कुछ मुहफजा देने का सोचें इस बारे में